हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Ashwin kumar और आप देख रहे हैं अपना चैनल asmit m20। तो दोस्तों ये समय आ चुका है जहाँ पे आपको क्या है, ब्रांच डिसाइड करना है, ठीक है। इसमें बहुत सारी बातें होती है कि हम किस तरीके से ब्रांच चूज करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे क्या है, कंफ्यूज है, और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो Non-Core Branch के ऊपर में जाना चाह रहे हैं, जैसे कि प्रिंटिंग प्रेस, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, ठीक है ना, आईसी इंजीनियरिंग। तो ऐसी ब्रांच को हम चूज करें कि ना करें, इसके लिए हम बातें करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करिए, ताकि आपको ऐसी रेगुलर अपडेट आपको मिलती रहे, जिससे आपको पता चले कि आप एक सही डायरेक्शन में जाने वाले हैं। नहीं तो दोस्तों क्या होता है, लोग अलग-अलग ट्रैक पे पकड़ के अलग-अलग डायरेक्शन में चले जाते हैं और मेन एम होता है वहाँ तक हम जा नहीं पाते, हम भटक जाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो हमें ब्रांच कैसे चूज करनी चाहिए, कौन-कौन सी बातें को ध्यान रखनी चाहिए ब्रांच चूज करने से पहले, उसकी बातें मैं करूँगा, ठीक है ना दोस्तों। तो सबसे पहले मैं क्या बताने चा-, मैं बताना चाह रहा हूँ आप लोग को कि आप लोग जितने भी स्टूडेंट हो वो क्या करो, सबसे पहले फोकस करो आप लोग क्या है, कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग के ऊपर में, ठीक है। कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग कौन-कौन से होते हैं तो मैं बता दे रहा हूँ आप लोग को। कोर ब्रांच होता है, सबसे पहले होता है दोस्तों सिविल, दूसरा होता है मेक, तीसरा होता है इलेक्ट्रिकल, ठीक है, और चौथा होता है दोस्तों ईसी, इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन, ठीक है। इतने सारे क्या होते हैं, कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग होते हैं। Non-Core में क्या होते हैं, बहुत सारे जो कि इससे टूट टूट के निकलते हैं, ठीक है, यानी इससे निकले हुए ब्रांच को बोलते हैं Non-Core Branch, ठीक है। कोर ब्रांच में आने का क्या मतलब होता है दोस्तों कि कोर ब्रांच का आपको पता है ये ब्रांच कभी भी क्या है, ख़त्म होने ही वाला नहीं है, ठीक है। परिस्थितियाँ कितना भी कुछ आ जाए पर इनमें क्या है, रिक्रूटमेंट होगा ही, आज भी होगा, कल भी होगा, परसों भी होगा। जैसा कि आप सुने हो क्या कभी भी कि सिविल इंजीनियरिंग का क्या स्कोप बंद हो सकता है? आपको लगता है कहीं पे बिल्डिंगें बनना रुक जाएगा, या हमेशा सिटी यानी कि गांव से गांव कन्वर्ट होके सिटी में हो रहा है, ठीक है, या गांव के पब्लिक जितने हैं सिटी में एरिया में शिफ्ट हुए जा रहे हैं, तो यहाँ पे अगर ओवर क्राउडेड हो जाएगा, ओवर पॉपुलेशन हो जाएगा, तो उनके रहने के लिए जगह तो चाहिए। तो इस प्रोस्पेक्ट से भी देखा जाए तो सिविल की कभी स्कोप ख़त्म हो ही नहीं सकता है, ठीक है। मैकेनिकल के भी सिमिलर वे में सोचें तो स्कोप कभी ख़त्म हो ही नहीं सकता है, ठीक है। पर मैं बता दूं कि जो डिप्लोमा लेवल पे या बैचलर लेवल पे जो बातें करते हैं कि हम मैकेनिकल के बजाय क्या ले, ऑटोमोबाइल ले, ठीक है, दूसरा ले एरोनॉटिक्स इंजीनियरिंग ले, ठीक है, एरोनॉटिक्स।
और भी बहुत सारे इससे निकले हुए हैं, ठीक है। जैसे कि जितने इससे टूटे हुए ब्रांच यानी कि अलग वाले ब्रांच में हम जाएंगे, फोकस करेंगे, प्रिंटिंग प्रेस है जैसे कि, ठीक है। तो ऐसे ब्रांच को मैं क्या करने बोल रहा हूँ, फ़िलहाल नहीं लेने के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है। ये सब की भी चॉइसेस रहेगी, ये सबको आपको मौका मिलेगा लेने का। कब मिलेगा? आप सबसे पहले अगर डिप्लोमा कर रहे हैं तो कोर ब्रांच में करिए, दूसरा उसके बाद बैचलर भी होगा, बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग के बाद क्या है, स्पेशलाइजेशन रहेगा, तो मास्टर में ये सब आपके पर्टिकुलर ब्रांच में फोकस किया जाता है, ठीक है। मैं इसलिए लेने बोल रहा हूँ दोस्तों कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग, उसमें भी मैं ईसी के ऊपर में ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि अभी ईसी में क्या हुआ है ना, मार्केट रिप्लेस हो गया है कंप्यूटर से, ठीक है। तो जितने भी ईसी लेने के लिए सोच रहे हैं, एक बार सोच ले आप कि ईसी लेंगे या कंप्यूटर, ठीक है। As compare to my opinion point of view से देखा जाए तो ईसी की डिमांड कम है और इसके जगह पे क्या है, कंप्यूटर की बढ़ रहा है, ठीक है। तो आप कंप्यूटर एंड आईटी के लिए ऑप्ट कर सकते हो ईसी की जगह पे, ठीक है ना। क्योंकि ईसी में क्या होता है, अभी सिचुएशन काफ़ी ख़राब हो चुका है, जितना आपकी मतलब पढ़ाई करते हो जिस अनुसार से, जितना आप पढ़ते हो उस हिसाब से आपका क्या है ना, अपॉर्चुनिटी मार्केट में खोता जा रहा है, यानी कि कम होता जा रहा है, ठीक है। अगर ईसी भी करोगे तो इसके लिए क्या करना होगा, फिर आपको मास्टर करना होगा कोई अच्छे से अच्छे इंस्टीट्यूट से, ताकि आपको क्या है अच्छी सैलरी एंड पैकेज मिल पाए, ठीक है। तो आप लोग को दोस्तों कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग के बारे में अच्छी जानकारी हुई होगी। और नॉन कोर नहीं लेने का मेन मकसद वो मैं बताता हूँ, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हो दिन पे दिन सिचुएशन हमारे इंडिया में ख़राब होते जा रहे हैं, ठीक है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ता ही जा रहा है। उसका मेन रीज़न क्या है दोस्तों, हम बोल सकते हैं हमारे जो चॉइस होते हैं ना कि हम अलग लेवल पे सोचते हैं, वही है। जैसे कि अगर हम डिप्लोमा या बैचलर लेवल पे जाएं तो दोस्तों हम ऐसी ऐसी डिग्री ऑप्ट करते हैं जो मार्केट में कोई सुना भी ना हो, ठीक है। जैसे कि एरोनॉटिकल, ऑटोमोबाइल, प्रिंटिंग प्रेस, ठीक है, ये सब ब्रांच होते हैं। हमने मान लो ये ब्रांच ले लिया, ठीक है, हम ये पढ़ के अपनी एरिया ऑफ इंटरेस्ट से हम क्या कर सकते हैं, इसमें एकेडमिकली साउंड हो सकते हैं, ठीक है। क्या आज के डेट में एकेडमिकली खाली साउंड होने से क्या कोई एक लड़का सुपीरियर है, होशियार है, बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि वो क्या होता है, नॉलेज हम बुक से गेन करते हैं। जो हमारी नॉलेज थ्योरेटिकल है वो प्रैक्टिकल में अप्लाई हो ही नहीं पाता है हर स्टूडेंट से, ठीक है। क्लास के टॉपर को देखना वो नौ पॉइंट साढ़े नौ पॉइंट लाएगा, ठीक है, पूरे पूरे अपने डिप्लोमा के दौरान या तो डिग्री के दौरान नाइन प्लस रहेगा, ठीक है। हो सके अगर उसके बगल में ही एटी के टी से पास हो रहा होगा, छः पॉइंटर वाला होगा, पर अगर नॉलेज की बात आएगी, प्रैक्टिकल नॉलेज की बात आएगी, तो हो सके छः पॉइंटर वाला आगे निकल जाएगा, ठीक है। साढ़े नौ वाला को कुछ नहीं पता होगा, क्योंकि वो क्या है, बुक में घुसा रहा था। तो साढ़े नौ पॉइंट आना कोई मैटर नहीं करता है, ठीक है। डिग्री हो या डिप्लोमा, आपको मैटर करता है प्रैक्टिकल नॉलेज कितना है, ठीक है। अगर आप लोकल लेवल कॉलेज से कर रहे हो।
कोई भी लोकल कॉलेजेस से, तो आप क्या है नॉन कोर के ऊपर में ज़्यादा फोकस नहीं करो, क्योंकि सिचुएशन काफ़ी ख़राब हो रहे हैं दिन पे दिन। तो आप कोर पे फोकस करो। अगर आप एक बार कोर कर लेते हो ना तो आपके पास यहाँ जाने का ऑप्शन है। अगर आपकी इतनी इंटरेस्ट ही है तो आप मास्टर कर सकते हो, एक पर्टिकुलर स्पेशलाइजेशन नाम का चीज़ होता है, ठीक है। तो वहाँ तक जाने के लिए आपको क्या है, इस जरिए जाओगे ना तो आपका बहुत अच्छा रहेगा। जैसे कि मैं बोलूँगा कि आप सिविल लो, मैकेनिकल लो, ठीक है, इलेक्ट्रिकल लो, कंप्यूटर एंड आईटी लो, अगर ये सब लेते हो तो ये ऑप्शन वाला क्रिएट है। मास्टर इसमें करोगे तो और भी आपका क्या होगा, आपके इंटरनल जो ग्रूमिंग होगा तो उसके ज़रिए आपका जॉब प्रोस्पेक्ट हर एक चीज़ बढ़ने वाला है, ठीक है। पर अगर आप डिप्लोमा लेवल पे, बैचलर लेवल पे ऐसी ऐसी अगर सब्जेक्ट या ऐसी ऐसी अगर डिपार्टमेंट ऑप्ट कर लेते हो तो आपको तीन साल बाद, चार साल बाद फिर मेरी बातें याद आएगी कि भले भैया ने सही बोला था और हमने अपनी मनमानी चला दी, ठीक है। देखो सिचुएशन यार दिन पे दिन काफ़ी ख़राब हुए जा रहे हैं, अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। बढ़ने का सिर्फ और सिर्फ एक कारण है, क्योंकि हमें क्या होता है, एक सही डायरेक्शन नहीं पता होता है, कोई हमें अच्छे से गाइड नहीं किया होता है, हमें जो मन में आता है वो डिग्री ऑप्ट कर लेते हैं, ठीक है। डिग्री ऑप्ट करने वाली बात अभी यहाँ पे समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। ये बातें कब खलेगी, जब आने वाला, जैसे कि अगर हम डिप्लोमा कंप्लीट कर देंगे तो, या तो डिग्री कंप्लीट हो जाएगी तो फिर हमें उसकी डिग्री की अहमियत उसके एक या दो साल बाद पता चलता है, ठीक है। जिस ईयर में आपका डिग्री कंप्लीट होगा उसके बाद ही एक साल या दो साल बाद आपके डिग्री की अहमियत पता चलता है, ठीक है। कोई भी कोर ब्रांच लो या जो भी लो, आप ब्रांच जैसे भी सेलेक्ट करो, अगर आप एकेडमिकली साउंड है, ठीक है, तो सबसे पहली बात होता है वही होना चाहिए बिल्कुल। अगर वो आप अच्छे हो तो आप किसी न किसी तरीके से इंटर्नशिप करने की ट्राई करो, ठीक है। मार्केट में आपकी मतलब इमेज बनाने की ट्राई करो कि हम किसी भी तरीके से कोई भी छोट संस्था छोटी या बड़ी मैटर नहीं करता है, आप क्या गेन करते हो ना प्रैक्टिकली वो मैटर करता है, ठीक है। अगर आप चीज़ें लेने के लिए सक्षम हो, यानी कि समझने की ताकत है और मेहनत करने की इच्छुक हो आप, तो बिल्कुल ब्रांच कोई भी हो आप कर सकते हो, ठीक है ना। पर मैं यही बोलूँगा, अगर जितने भी नॉन कोर ब्रांच लेने की ट्राई कर रहे हो, जैसे कि छोटी-छोटी ब्रांच जिसमें अगर सीटें ही नंबर ऑफ़ लिमिटेड सीट होते हैं, अगर वैसे सीट आपने ऑप्ट कर भी लिया तो क्या लगता है कि यहाँ डिप्लोमा करके आप क्या कुछ बड़ा अचीव कर पाओगे? बड़ा अचीव करने के लिए वही होता है, फिर से आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा एफर्ट करना पड़ेगा, एक साल या दो साल तैयारी करनी पड़ेगी उसके लिए पर्टिकुलर ब्रांच में जाने के लिए। पर अगर ये ऐसी ऐसी ब्रांचेस में रहते हो तो आपको क्या मिलेगा दोस्तों, सबसे ज़्यादा यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब, हर तरीके का जॉब। अगर मान लिया जाए आपके कॉलेज से आपको प्लेसमेंट नहीं भी होता है तो क्या एक सिविल इंजीनियर को मार्केट में जॉब नहीं मिलेगा क्या? कोई भी बुला लेगा, क्योंकि अगर आप जैसे ही बोलोगे कि मेरे पास सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री है, भले किसी तरीके से ओ ए टी के टी से निकला हो या नौ पॉइंटर से निकला हो, ठीक है, तो भी आपको मार्केट में जॉब मिलेगी। पर अगर आप बोलते हो कि मैंने एरोनॉटिकल In Diploma किया है, एरोनॉटिकल In Degree किया है, तो क्या दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ एम ई एस यानी कि मिलिट्री वगैरह को छोड़ दिया जाए, डिफेंस सिस्टम को छोड़ दिया जाए, तो मार्केट वाला कोई क्या आपको जॉब देगा? नहीं देगा दोस्तों। तो यहाँ पे बहुत सोचना पड़ेगा। अब उसके बाद हमें क्या करना होगा, अगर हम एरोनॉटिक्स से किए होंगे डिप्लोमा या डिग्री, तो हमें एक्स्ट्रा एफर्ट देना होगा, एक से दो साल की पर्टिकुलर मेहनत करनी होगी कोई एक पॉइंट को अचीव करने के लिए, फिर जाके हम वहाँ जाएंगे और फिर हमें अच्छी सैलरी या जॉब प्रॉस्पेक्ट जो हमारा प्रोफाइल है अच्छा होगा तो हमें मिलेगी, ठीक है। पर मैं बातें कर रहा था कि सिविल, मैकेनिकल अगर ये कुछ भी हम इलेक्ट्रिकल ले लेते हैं दोस्तों, तो हम कभी भी घर पे नहीं बैठेंगे। कॉलेज से प्लेसमेंट हो चाहे नहीं हो, हम कोई संस्था ज्वाइन करेंगे, ठीक है। जो बातें मैं अभी ये सब बता रहा हूँ, ये बोलने में आसान लग रहा है या समझने में आपको आसान लग नहीं लग रहा है, ठीक है, पर यही बात दोस्तों हकीकत है। ये चीज़ें आपको खलती है कब, जब डिग्री निकल जाती है, तभी आप लोग को अहमियत पता चलता है, ठीक है। तो उससे पहले आप लोग को पता होनी चाहिए। आप छोटी-छोटी ब्रांचेस में मत चले जाओ दौड़ के, क्योंकि उसमें जितना कम सीट है उतना ही मार्केट एक्सेप्ट नहीं करता है, उस बात को लेने को तैयार ही नहीं होता है कि हम ऐसे ब्रांच को ऑप्ट करें, ठीक है। पर ऐसी अगर कोर ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग में आओगे तो कभी भी हायरिंग रुकी नहीं है, न रुकने वाली है। तो जितना आप अच्छे से मेहनत करोगे उतना अच्छा जल्दी एकदम अच्छे से अच्छे पिक लेवल पे जाओगे। तो आई होप गाइस आपको ब्रांच चूज करने से पहले ये सब की जानकारी होना ज़रूरी था। और वीडियो को जितना हो सके क्या करिए आप, शेयर करिए अपने फ्रेंड के साथ, ताकि ये नॉलेज आपको तो पता चला ही है, आपके फ्रेंड को भी पता चलना चाहिए आपके ज़रिए, ठीक है। आप अगर कंजूसी करोगे तो आप अपनी भविष्य तो सुधार लोगे किसी तरीके से, ठीक है, आप समझ मझ के, पर आपके जो दोस्त जो गड्ढे में गिर रहे हैं उनको बिल्कुल भी मत डालो, ठीक है। क्योंकि दोस्तों जो हमारे इस दुनिया में है दोस्त है, दोस्त के सिवाय कोई अपना होता नहीं है, ठीक है। तो आई होप गाइज ये एंजॉय किए होंगे और जितना हो सके अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए ताकि आपको और आपके दोस्तों को भी ये फ़ायदा मिल सके जो ऐसी non core of branch of engineering को ऑप्ट करने की जल्दबाजी कर रहे थे, ठीक है ना दोस्तों। Okay, thank you guys.